नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और NewsClick पे आज हम आपकी मुलाकात कराएंगे एक ऐसे लेफ्टिस्ट सूफी से। जी हाँ, लेफ्टिस्ट सूफी से जिन्होंने फिल्म की दुनिया में वह कमाल किया, जिस तरह से उनके फ्रेम्स हैं जिनके बारे में हम निश्चित तौर पे इस पूरे एपिसोड में बात करेंगे। सईद अख्तर मिर्ज़ा 78 साल के हैं, लेकिन आज भी पूरी तरह से मुस्तैद हैं अपने काम के साथ, विचार के साथ। घूमना उन्हें बहुत पसंद है और वह दिल्ली आए हुए थे नीलाभ स्मृति लेक्चर के लिए। उसी समय हमने उनसे बात की और ख़ास तौर से हम अपने दर्शकों को ये बताना चाहेंगे कि उनकी फ़िल्म नसीम, जो बहुत अहम, बहुत दिल के करीब उनके भी है, मेरे भी है और उसके बहुत मायने हैं, क्योंकि भारतीय राजनीति में जो पूरा का पूरा चक्र Babri Masjid ध्वंस से शुरू हुआ वह 2022 में कहाँ पहुँचा है, इसके बारे में नसीम, नसीम की जो पूरी एंडिंग है वह संकेत देती है कि आने वाला भारत यानी 2022 का भारत किस तरह से होगा। वह जो दूरदृष्टि है वह आपको, आपकी फिल्मों को बहुत दूसरे मुकाम पर हमारे लिए, हमारी जनरेशन के लिए बहुत अहमियत रखती है। NewsClick में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला सवाल, क्योंकि यह फिल्म मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, मैं बहुत छोटी थी जब Babri Masjid ध्वंस हुआ। नसीम, नसीम के बाद आपने फिल्म नहीं बनाई, कोई ख़ास वजह आपकी इस मुद्दे पे? क्योंकि आपकी जो नसीम फिल्म है वो Babri Masjid ध्वंस को बिना दिखाए, बिना जो वायलेंस हुआ उसके इर्द गिर्द, जो मुसलमान का आइसोलेशन है, राजनीति से जो आइसोलेशन है, कॉन्स्टिट्यूशन से जो पूरा का पूरा एक तरह से कहिए कि उसका ध्वस्त होने की प्रक्रिया जो शुरू हुई, उसकी ओर इशारा करती है।
लड़ो, मरो, कटो। नमस्कार।
हिस्ट्री इतनी बोर क्यों होती है?
नहीं, नसीम के बाद मैंने फिल्में बनाना बंद कर दिया, तो which is true. मगर मैंने किताबें लिखनी शुरू कर दी। I started writing, और मैंने चार किताबें भी लिखी हैं। Which is important to remember कि I am also a writer and I am also a traveller, और मैं घूमता रहता हूँ। तो उसकी वजह ये थी कि एक ख्वाब था, we had a dream as a nation कि हम ऐसा देश चाहते हैं, और कैसा देश होगा जो which will be secular, which will be democratic, which will be provide justice, हर तबके को ये सब चीज़ें मिलेंगी। कागज़ नहीं था, ख्वाब था। It's an important thing to remember. It was a dream.
और हम कहाँ से आए थे उससे पहले? We must know हम what was this nation, Bharat क्या था उससे पहले? Born out of immense communal slaughter, इतनी इतने लोग मारे गए in terms of communalism, and a patriarch patriarchy, feudal, caste and community ridden society, ये तो थी हमारे, ये this was our country. उसके बावजूद हमने ये सोचा हम ऐसे देश चाहते हैं। It's a dream. और दिक्कत ये थी कि दूसरे लोग जो छाँव में खड़े थे वो waiting the waiting in the wings कि भैया ये वो ये कौन सा भारत है, और उनके उनका उनके प्लान्स कुछ और थे कि वो वो कैसे भारत चाहते हैं। वो फ्यूचर को नहीं देख रहे थे, वो पास्ट को देख रहे थे। और दिक्कत शुरू होती वहाँ से। एंड जब वो मस्जिद ढह गई, मुझे याद था कि याद आया कि अब यहाँ से शुरुआत होगी, नया दौर शुरू हो जाएगा यहाँ से। I knew it. और श्योर इनफ कोई दो तीन साल पहले बाद, उसके बाद चुनाव हुए, and Bharatiya Janata Party came from two seats to eighty two seats, ninety two seats, मतलब कि party of nothing to party of plenty बन गए।
जी। जी।
Writing was on the wall कि भैया ये है रुख, हम यहाँ हाँ वहाँ जा रहे हैं और इसको रोक नहीं पाएंगे क्योंकि हमें हिम्मत नहीं थी।
भारत अब इस तरफ बढ़ गया है।
We didn't have the courage. Courage मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 1947 से के दौरान से we been having regular caste and communal riots हमारे देश में, और हमने किसको नहीं दोषी ठहराया है। Nobody was held accountable. बहुत सारे लोग दुकानें झंडे वाली, कुछ छोटी मोटी स्कर्मिशेस थी, कुछ ज़्यादा आर्सन और लूट, कुछ उससे ज़्यादा, और फिर आर्सन और फिर लूट मार और लोग मर गए, उसके बाद मैसेकर भी शुरू हो गए।
जी।
ये है तारीख हमारे देश की। और फिर जब Babri Masjid ढह गए, तो यार ये तो this is it.
कभी आपने सोचा था बतौर फ़िल्म मेकर, कभी भारतीय नागरिक, कि Babri Masjid इस तरह से गिराई जाएगी? आपको इसका आभास हुआ था या आपको लग रहा था कि कुछ दूसरा रास्ता निकल सकता है?
तो जब ये पूरा दौर शुरू हो गया, राम जन्मभूमि Babri Masjid का रथ यात्रा जो निकल चुका था देश में, एंड the the build-up जो दिया उसको अखबारों ने, the build up to the through the media,
जी।
तो मुझे लगा कि यार this is a movement, it's a very strong movement. और बरसों से बिल्डअप हो रहा था, ये नहीं कि अभी से शुरू हुआ, बरसों से बिल्डअप हो रहा था, मगर अब it found its feet, it found its. और जब वो मस्जिद गिरी, I suddenly realise कि भाई वो ख्वाब था, मेरे ख्याल से वो ख़त्म हो चुका है, और ये कॉन्स्टिट्यूशन जो है हमारा, अब it become a fig leaf.
हम कहीं और निकल रहे हैं जहाँ शायद there will be no poetry, वो कम हो जाएगी, it will be less compassionate, गुस्सा बढ़ता जाएगा, बढ़ जाएगा और नफ़रत बढ़ती जाएगी।
बढ़ जाएगा।
You want to keep increasing. तो मैं इसके सर रोट दी एपिटाफ, भैया ये देश जो पुराना था अब ये नया देश आने वाला है, झेलो इसे।
तो उसको आपने कैमरे में पकड़ने की कोशिश नहीं की?
तो झेलो यही थी कैमरे बस वो ये थी कि कि वो अब वो जब वो जब मस्जिद गिर जाती है, वहाँ गिराया जाता है, तो वो लड़की नसीम अपने घर में बैठी है और उनके दादा जो हैं वो मर मर, मर गए हैं उसी दिन, और फिर वो जनाजा निकलता है उनका, और बैठी उनके कमरे में जहाँ वो लेटे हुए थे, उनका उनका, उनका पलंग जो था वहाँ बैठी है उसका पलंग पे, और उसे उसे एक ख्याल आता है, याद memory comes back to her.
उसी दिन डेथ होती।
ये दोनों समुद्र के सामने बैठे हैं, दोनों समुद्र के सामने बैठे हैं, और वो दादाजी से पूछती हैं कि दादाजी आसमान नीला क्यों है? उनका जवाब यह है कि वो नीला इसलिए है क्योंकि मैंने मुझे पीला अच्छा नहीं लगा
हम्म, हम्म, हम्म,
तो मैंने नीला पेंट कर लिया। दादी ये कैसा कैसा जवाब है, सो अनसाइंटिफिक। मुस्कुराती हंसने लगती है, इतनी इतनी आप इतनी अनसाइंटिफिक हैं। अनसाइंटिफिक भूल जाओ, तो मुस्कुराए ना, मुस्कुराना ज़रूरी है।
हम्म, हम्म, हम्म।
And that is the end of the film.
जी, यहाँ फ़िल्म ख़त्म होती है।
आसमान नीला क्यों है?
नीला इसलिए कि मुझे पीला अच्छा नहीं लगा, मैंने नीला पेंट कर दिया।
दादाजान, आसमान नीला इसलिए थोड़ा ही होता है।
मगर तुम मुस्कुराई ना, आसमान नीला हो पीला हो कोई फर्क नहीं पड़ता, मुस्कुराना बहुत जरूरी है।
और इसी से जुड़ा हुआ मेरा सवाल कि अगर दो हज़ार ज़रूरी है तो 2022 में अगर आप इसकी क्लोजिंग रखें नसीम की, क्योंकि नसीम अपने आप में बहुत, नसीम मतलब ताज़ी हवा, ताज़ा हवा, आ, और नसीम Babri Masjid वाला जो पूरा का एक विशेष सर्कल शुरू हुआ उसकी शुरुआत को पकड़ती है।
मुस्कुराना ज़रूरी है। जी। जी।
आज की तारीख में जब हम आप बैठे हैं यहाँ पर दिल्ली में, वो जो सर्कल शुरू हुआ था वो तकरीबन दूसरे मुकाम पर पहुँचा हुआ है। जो नफ़रत का सफ़र वहाँ से शुरू था, आज वो मेजॉरिटेरियनिज्म में तब्दील हो चुका है भारत में। आज आपके लिए नसीम अगर एक फ़िल्म है जिसे हम देखते हैं, आप क्लोजिंग क्या रखते हैं उसकी आज की तारीख में 2022 में?
वही रखता मैं, वही रखता, क्योंकि दिक्कत क्या है कि नफ़रत ये जो ये जो it's a very primeval emotion, hate.
उसको कैसे समझें? How do we understand it? Very difficult to understand. Causes हम जानते हैं, मगर जब कॉजेज मैन्युफैक्चर हो जाते हैं rather than being real causes, उसका नाम है हाँ, वो जब मैन्युफैक्चर हो जाता है यानी कि नकली, it's not, उससे कैसे निपट लें?
मतलब नफरत जो पैदा की जाती है।
वेरी डिफिकल्ट। और उसके बावजूद when you have you have an entire media, you have an entire money power या उसके पीछे, और फिर आपने क्या, आपके पास जितने भी इंस्टीट्यूशन हैं जो आपने you taken over, C B I, E D, पता नहीं क्या क्या, you taken over entire state machinery आपके आपके हाथों में है इस वक्त, और जो चाहें आप कर सकते हैं इस वक्त। सवाल यह है कि फॉर how long, कितनी देर के लिए, how long can you go on with this entire lie? इस झूठ के साथ आप कहाँ तक जा सकते हैं वो हमें देखना पड़ेगा। This can not last forever. हम जानते हैं, आप जानते हैं, वो भी जानते हैं, तो फिर क्या करेंगे ये लोग?
जैसे आज मैं देख रही थी, मुझे क्योंकि आपकी फिल्म आ, है अल्बर्ट पिंटो को गुस्सा क्यों आता है, आज जब मैं देख रही थी कि जो अग्नि पथ और अग्निवीर करके पूरी स्कीम लॉन्च हुई है, तो इतने ढेर सारे जो अल्बर्ट पिंटो हैं, जो यूथ हैं, क्योंकि वहाँ तो अल्बर्ट पिंटो एक माइनॉरिटी को रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, लेकिन आज की तारीख में इतने बड़े पैमाने पे जो यूथ है वह गुस्से में है, वो अपने हक के लिए मांग करता है, आ, करता दिखाई दे रहा है। तो ये एक, मतलब मैं अपनी बात बता रही हूँ कि जब मैं आप सोच रही थी कि आपसे मुलाकात होगी तो ये ज़रूर पूछूंगी कि आज की तारीख का अल्बर्ट पिंटो आपको कैसे दिखता है?
मुझे मुझे डर लग रहा है। एक वजह यह हो सकती है कि वो डर और गुस्सा जो है सही रास्ते पे निकल सकता है शायद। दूसरी दिक्कत यह है कि अगर हम देखें एवरी ईयर हमारे देश में कम अज़ कम एक करोड़ लोग ग्रेजुएट होते हैं, दसवीं पास, दसवीं और बारहवीं, टेन मिलियन ग्रेजुएट्स, मेरे ख्याल से अनदर दो मिलियन, पंद्रह मिलियन हर साल निकल रहे हैं नौकरी की खोज में, एवरी ईयर।
जी जी। जी। जी।
पंद्रह fifteen million people every year निकल रहे हैं वो, और सब लोगों ने अच्छी ज़िंदगी देखी है टेलीविज़न पर, वो सब चाहते हैं हमें भी ये चाहिए, ये वो कहाँ जाएगी ये ये एनर्जी, और कौन इस्तेमाल करेगा इस गुस्से को, इस एनर्जी को, और इस्तेमाल होगा। This is a classic example of fascism when it utilizes the anger of a people, which is genuine, which is real, diverts it to say, दुश्मन वो है, स्टेट नहीं है दुश्मन, दुश्मन वो है। So it diverts the real anger of people And says इसकी वजह वो है। And that is another frightening thought. ये मैंने अपनी किताब में लिखी है, अम्मी a letter to a democratic mother, उसमें था, मैं लिखा कि हर साल ये निकलने वाले हैं रिलेंटलेसली, हर साल 15 million people every year looking for work.
जी, mother.
कहाँ जाने वाले हैं, कहाँ जाने वाले हैं लोग? तो आपको अभी किसी को ढूंढना पड़ेगा, भैया इसको बना मलिका बकर बना दो। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं, you can't run the country, वो you need somebody to, किसी को दोष दोषी बना दो ना, बना देंगे।
हम्म,
बहुत आसान है, मजहब पे आ जाइए आप, जात पे आ जाइए।
नौजवान आज की तारीख में जब भी बीच-बीच में अंतर आता है तो नौकरी को लेकर या अपने भविष्य को लेकर तो काफ़ी फिक्रमंद दिखाई दे रहा है। आपको लगता है कि इससे कोई राह निकल सकती है?
हाँ, मैं फिक्र हो, और, और हो
जैसे, जैसे अभी दो, दो आंदोलन जो हाल में हुए, किसान आंदोलन और उससे पहले नागरिकता संशोधन के खिलाफ।
these are these are the positive aspect जो हम वो, वो जो कहते हैं ना रेज ऑफ लाइट जो आ रही हैं इस अंधेरे में, ये these are the rays of light. मगर उसके बाद चुप्पी, मगर वो हैं, वो लोग हैं जिन्होंने हिस्सा लिया है, वो हैं और देश भर में हैं। सिर्फ चुप हैं क्योंकि वो जानते हैं नतीजा, अगर आप फिर से आवाज़ उठाएं तो क्या होने वाला, मगर वो हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और जैसे मैं बता रहा हूँ आपको कि ये दौर कब तक चलेगा, ये नफ़रत का और ये बेरहमी का and this absolute thuggish behaviour कब तक चलेगा? If we call ourselves human beings, this will end.
नफरत का दौर है एक।
Otherwise, we are no better than animals.
लेकिन आज की तारीख में जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी काम कर रही है, कई बार वही Bollywood करता है या Bollywood के कुछ लोग करते दिखाई देते हैं, और जो लोग करते हैं उनके खिलाफ बोलने वाले लोग नहीं। जैसे अमेरिका में भी जो हॉलीवुड की सेलिब्रिटीज़ हैं, लोग हैं, वो बोलते हैं, ट्रंप के खिलाफ बोलते हैं, सामने आते हैं, एक पोस्चर लेते हैं। भारत में आ, क्या वजह है कि Bollywood इन तमाम क्रिटिकल देश के लिए इम्पोर्टेंट मुद्दों पर नहीं बोलता रहा, बड़े पैमाने पे चुप्पी है?
Bollywood is a soft target. मगर उनकी उनकी दिक्कत क्या है कि Bollywood में भी उनके have they have a lot of skeletons in their closets, you know, तो जो वो ढका हुआ है, अगर कुछ बोल दें तो वो सब खुल जाएगा, तो उसका उसका वो डर है। मगर don't give me Hollywood as an example. वो same Hollywood goes to war into Iraq, into Syria, into Libya, into Afghanistan, into Bolivia, into Nicaragua, into Chile. Same, same America. वो जाते हैं, they do it. दुनिया भर में कर रहे हैं अपना जंग। America should not be used as an example of fair play. नहीं, We should fight the battle here on our own terms कि हमें जो लड़ना है, जो the problem that we face have we confront it over here with as much honesty and integrity as possible. ये हमें करना है। So it's all part of the same game. So जब जो जो, जो टुच्चे हैं तो टुच्चे हैं, there be it doesn't make a difference कहाँ के वो टीवी पे हो या पत्रकार हो, फ़िल्म मेकर हो, it will remain. और ये ज़िंदगी भर है, throughout history there you had people like this यार। There is nothing new of confronting, of kowtowing to state power. Everybody does it. मगर वो भी एग्जाम्पल्स हैं where people stood up and fought against it. ठीक है, यहाँ हैं कुछ लोग जो अपने आप को महसूस करते हैं कि we we are the we are we are Indian ultra patriot हैं तो है, बनो बनो, you know I am not, I am nothing against it, but don't tell me I am not a patriot.
देशभक्ति की सबक जो सिखा रहे हैं।
वो मुझे मत सिखाओ, वो मुझे मत सिखाओ, because I know I love this country more than most of them will ever do.
आपको घूमना बहुत पसंद है, लोगों से मिलना बहुत पसंद है। आ, आज क्या आपको लगता है, क्या कुछ जगहें आपको ज़्यादा पसंद हैं या इन जनरल लोगों से मिलना आपको पसंद है?
अगर आप आम लोगों से मिले हमारे देश में, यूल फाइंड यूल फाइंड बहुत सुकून मिलेगा आम लोगों से। Just drive around the country, ढाबे में रुके, किसी छोटे होटल में, किसी नाई से मिले, किसी धोबी से मिले, कि ये talk on the way, bus बस में जाके लोगों से बात कर रहे, कंडक्टर से बात कर रहे, बढ़िया लोग हैं। वो ये देश को नहीं चलाते हैं, ये नहीं, वो नफरत वाले चलाते हैं जिनके दिलों में प्यार है ही नहीं। They are loveless people, they have just hate in their hearts and they have no space for love. I, I, I pity them. दया आती है उन लोगों पर। They are sad lot. वो सोते कैसे हैं रात को?
कोई नई किताब या आ, कुछ और लिख रहे हैं आप?
हाँ, मैंने एक किताब अभी हाल ही में ख़त्म की है, वो it's on my friendship with Kundan Shah.
अच्छा, कुंदन जी पे। हम्म हम्म।
So, so our friendship through films, through literature, through politics, through history, through the FTI, through cinema.
और आपकी बहुत लंबी दोस्ती रही है कुंदन शाह जी के साथ।
1973 onwards to 19 2017, जब उनका इंतकाल हो गया।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया NewsClick से बात करने के लिए, तहे दिल से Thank you.
You are welcome, you are welcome.